तो चलिए एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज फिर वही UP triple S C P E T के बारे में फिर से आज हम लोग चर्चा पर चर्चा करने वाले हैं। इसमें जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन चुके हैं, बन सके हैं, वो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। और अगर आप पूछे सर सब्जेक्ट कौन सा है, तो आज का सब्जेक्ट जो है वो है Hindi. उस पर जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हुए हैं वो मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जो ऊपर triple S C, UP triple S C P E T के परीक्षा में 2021 में पूछे जाने तय हैं, हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट तय हैं। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप पीडीएफ बिल्कुल मुफ्त में प्राप्त कर सकते हैं। कहाँ से? हमारे Telegram ग्रुप में जुड़कर। तो उसकी उसकी जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। बस आपको क्या करना है, उसको ज्वाइन कर लेना है और वहाँ पे जैसे ही वीडियो पड़ता है तुरंत वहाँ पे पीडीएफ डाल दी जाती है। अगर इससे पहले आपने मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो उसे जाकर देख लीजिए। उसमें मैंने पॉलिटी और अर्थव्यवस्था यानी कि इकोनॉमी की दोनों की आ, क्या की है, वीडियो बना के डाल दिया है। उसमें कुछ प्रश्न आपके करवाए गए हैं, जैसे ही इसमें करवाए जाएंगे। तो आप पहले जाके उसको देखिए, फिर यहाँ पे आइए। ये Hindi की क्लास एक है, इसमें देखेंगे कुछ प्रश्न, कुछ प्रश्न मैं आपसे करवाऊंगा, उसके बाद एक प्रश्न लास्ट में आपके लिए छोड़ दूंगा, जिसे आपको क्या करना है, लास्ट में आ, देखने के बाद आपको उसको उसका आंसर कमेंट सेक्शन में जाके बताना है। पहला प्रश्न, संधि का अर्थ क्या होता है? तो संधि का जो अर्थ होता है वो है ए, सं, संधि का अर्थ मेल होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, सही होगा कि संधि का अर्थ क्या होता है, तो संधि का अर्थ होता है मेल। या फिर अगर आपको ऑप्शन में दे तो जोड़, अगर आपको ऑप्शन में दे तो मित्रता, तो आपको तीनों में से कोई भी लगा सकते हैं। ठीक है, अगला पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा शब्द सही है। अब इसमें दो आपको दो तरह की संधि लिखी हुई मिल रही है, एक इस तरह से और एक इस तरह से। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन क्या लगाना है, तो ये दोनों सही हैं, यानी ऑप्शन नंबर आपको सी लगाना है कि दोनों प्रकार की संधि यहाँ पर सही लिखी हुई है, कोई भी गलत नहीं है। ठीक है, अगला नंबर प्रश्न नंबर तीन बोल रहा है संधि का विलोम क्या होता है। अब संधि का विलोम क्या होता है, तो अलग होना बिल्कुल नहीं होता, बिछड़ना बिल्कुल नहीं होता। विलोम की अगर बात करें तो इसका विलोम होता है विग्रह। इसका विलोम क्या होता है, विग्रह या फिर विच्छेद। क्या विच्छेद, विच्छेद या विग्रह में से दो में से अगर कोई मिले तो आप तुरंत लगाइए। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है निम्न में से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है। तो निम्न में से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर डी स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है, स्वर प्लस स्वर मिलके क्या बनाते हैं, स्वर संधि बनाते हैं। स्वर प्लस स्वर मिलके क्या बनाते हैं, तो स्वर संधि बनाते हैं।
अगला दिया हुआ है, निम्न में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण है? तो निम्न में से व्यंजन संधि का उदाहरण कौन है? तो यहाँ पे आप देखिए ध्यान से, तो ए और बी दोनों क्या हैं? व्यंजन संधि के उदाहरण हैं। स्वर प्लस व्यंजन मिलके व्यंजन बनाते हैं, चाहे व्यंजन प्लस स्वर मिलके व्यंजन ही बनाते हैं, व्यंजन संधि बनाते हैं। ठीक है, तो आपको याद रखना है क्या, चाहे स्वर व्यंजन मिले चाहे व्यंजन स्वर मिले, और तीसरा एक और होता है व्यंजन व्यंजन भी मिलता है तो व्यंजन ही संधि बनती है। तो आपको क्या याद रखना है यहाँ पे, बस यही तीन याद रखना है कि चाहे स्वर प्लस व्यंजन हो, चाहे व्यंजन प्लस स्वर हो, चाहे व्यंजन प्लस व्यंजन हो, वो कौन सी संधि बनाएगा, तो वो बनाएगा आपकी व्यंजन संधि। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने, निम्न में से कौन सा विसर्ग संधि का उदाहरण है? तो विसर्ग संधि का मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही होगा कि विसर्ग प्लस स्वर मिलके क्या बनाते हैं, विसर्ग संधि बनाते हैं। क्या बनाते हैं? विसर्ग संधि बनाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न दिया हुआ है, यदि छोटा आ बड़ा आ छोटी ई बड़ी ई छोटा ऊ बड़ा ऊ सजातीय स्वर या समान स्वरों से संयोग करें। सजातीय स्वर यानी समान स्वर मतलब या खुद से ही, कितने ये आ से लेकर ऊ तक ये खुद से ही अगर संयोग करते हैं तो कौन सी संधि बनती है? तो आपको क्या याद रखना है कि इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा कि दीर्घ संधि स्वर ओ सर दीर्घ संधि बनती है। आपको क्या याद रखना है कि ये दीर्घ संधि बनती है, ये दीर्घ संधि की परिभाषा है। अगर आपसे पूछ ले कि यदि छोटा आ बड़ा आ के साथ ई ई छोटी ई बड़ी ई छोटा ऊ बड़ा ऊ और री का योग हो तो क्रमशः ए और अर बन जाते हैं, आर में बदल जाता है, तो संधि कौन सी है? तो आपको क्या बताना है सर, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ये कौन सी संधि बन जाती है? तो ये गुण संधि बन जाती है। कौन सी? गुण संधि बन जाती है। क्वेश्चन नंबर नौ दिया हुआ है, यदि छोटा आ और बड़ा आ के साथ ए ऐ ओ औ का योग हो तो ये क्रमशः ए और औ में बदल जाते हैं। संधि है तो संधि कौन सी होगी? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी याद रखना है कि इसमें सर क्या होगी, इसमें वृद्ध संधि बनेगी। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है, यदि छोटी ई बड़ी ई छोटा ऊ बड़ा ऊ री का योग अन्य असमान स्वर में हो, मतलब इनका इनको छोड़कर छोटी ई बड़ी छोटा ऊ बड़ा ऊ री से को छोड़कर और किसी स्वर से अगर इनका संयोग होता है या फिर इनका योग होता है तो ये क्रमशः या रा और वा बनाते हैं। क्या? या रा और वा बनाते हैं। तथा या तथा जो अन्य होता है उनका मात्रा लगा दिया जाता है, मतलब जिनसे इनका संयोग होता है उसका मात्रा, जैसे बड़ा आ लग गया तो बड़ा आ का मात्रा लग जाएगा, छोटा आ तो छोटा आ का मात्रा, तो इस तरह से मात्रा लगा दिया जाता है। तो ये किस किसको कहते हैं? तो ये है यण संधि, यानी ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही होगा? तो डी नंबर सही होगा।
अब आपके पास आखिरी प्रश्न है, इसका जवाब आपको खुद देना है। बस आप क्या कीजिए, इसको देखिए और समझिए, अपने हिसाब से आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए। इसका प्रश्न जो दिया गया है ये पूछ रहा है कि स्वर संधि कितने प्रकार की होती हैं। ऑप्शन आपके इस प्रकार से हैं, बस आपको क्या करना है, इन्हीं में से एक ऑप्शन को बताना है कि कौन सा नंबर सही होगा। ठीक है, तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने प्यारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो UPSSSCPET का फॉर्म डालने वाले हैं या डाल लिए हैं, उनको क्या करना है, उनके पास शेयर कीजिए और वो भी अपने क्या करें, प्रैक्टिस करें। हो सकता है उनका भी आपसे ही या हमसे जुड़कर कल्याण हो सकता है। ठीक है, तो अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।